जब जब प्रतिभा पर सवाल उठे हैं, तब तब विहार के युवाओं ने खुद को साबित किया है। यहां के लड़के और लड़कियों ने दुनिया को हर बार ये बताया है कि हम क्या चीज हैं और क्या क्या कर सकते हैं। चाहे बात पढ़ाय की हो या खेल कूद की, बात हो परदे पर जल्वा बिखेरने की या फिर बात हो देश के लिए लड़ने की। हर बार बिहार की माठी ने अपना दम दिखाया है। ये चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब बिहार के एक और लाल ने देश दुनिया को अपना नाम बताया है और अपनी प्रतिभा से आद चान तक के सफर में सहयोगी बन लिया है। बात कर रहे हैं बिहार के उस रवी की जो वाकई रवी यानि की सूर्य की भाती अब देश दुनिया के साथ साथ बिहार में चमकने लगा है। ये रवी कौन है और कहां से आते हैं वो सब कुछ हम आपको बताते हैं और ये भी बताते हैं कि चंद्रियान तीन मिशन में सहयोग की टीम में इस्थानिये जवाहर नवोदे विद्याले के पूर्विछात्र और जिले के फूपरी निवासी अरुन चौधरी की फोनहार बेटे रवीकुमार भी शामिल है। वो बच्पन से ही खोजी सुभाव का था उसके इसी उपलब्धी पर हम सभी को गर्व महसूस हो रहा है। दिन प्रति दिन तेश के बांचितर पर जिले की पहचान बनाने के लिए अन्डे युवा भी बेहतर प्रयास कर रहे हैं। इसमें रवीकुमार भी है। उधर रवी की इस ऐतिहासिक उपलब्धी पर परिजनों में खुशी की लहर है। पूरे भारत के लिए शुकरवार एक अतिहासिक दिन था। चंद्रियान 3 की लॉंचिंग का गवाह बनने के लिए हजारों लोग सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र पहुंचे थी। उध्साही अंतरिक्ष प्रेमियों ने तालियों की गड़गडाहट के बीचे लवीम 3 रॉकेट को चंद्रियान 3 को सफलता पुरुवत अंतरिक्ष की ओर ले जाते दिखा। तमिलाडू अंतरिक्ष और करनाटक से 10,000 से अधिक लोग सुगई से ही यहां जमा थी। इसका उदेश अंतर ग्रहिये अभियानों के लिए आवश्यक नई प्रद्योगेकियों को विक्सित करना और प्रदर्शित करना है। फिलहाल हम चर्चा कर रहे हैं बिहार के उसलाल की जिसने चंद्रियान दीन मिशन में सहयोगी बन कर पुरे देश और दुनिया के साथ साथ बिहार का नाम रोशन कर दिया है। बने रहें लैफ से टीज के साथ। जदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीचे।